कुदरत इनसानों के साथ कभी कभी ऐसे चमतकार करती है जिसे उन्हें accept ही करना होता है हाल ही में एक महिला ने ऐसे दो बच्चों को जर्म दिया है जिसे देखने के बाद लोगों को लगा कि ये एलियन है वीडियो में देखा जा सकता है कि बच्चे के चहरे से लेकर उसका पूरा शरीर सफैद पढ़ चुका है ऐसा लग रहा है जैसे कि उसकी स्किन सीमेंट से बनी हो बच्चे के शरीर पर कई सारे क्रैक्स भी नजर आ रहे हैं आखिर क्या है ये बीमारी आईए आपको इस वीडियो में बताते हैं नमस्कार दोस्तों बोल स्काय में आपका स्वागत है एक मा के लिए उसका बच्चा भगवान का दिया सबसे खुबसूरत तहपा होता है बच्चा चाहे जैसा भी हो जन्म देने वाली मा उसे दुनिया की हर तकलीफ से बचाने में आगे रहती है हालां कि एक मा का दिल तब सबसे ज्यादा बुरी तरह से तूट जाता है जब उसकी संतान को भगवान एक अजीबो गरीब बिमारी या तकलीफ के साथ धर्ती पर भेज देते हैं हर प्रेगनेंट औरत ये चाहती है कि उसका बच्चा स्वस्त और बिमारी या विकार से मुक्त पैदा हो हालां कि हर बार ऐसा नहीं होता कुछ बच्चे ऐसे बिर्थ डिफेक्ट के साथ पैदा होते हैं जिनकी दिक्कतों को समझने में एक बार को तो डॉक्टर भी नागामियाब हो जाते हैं अब ऐसा ही एक केस इन दिनों सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है दरसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफी वाइरल हो रहा है जिसमें एक बच्चा देखने को मिल रहा है जो इतने अजीब औ गरीब बिर्थ डिफेक्ट के साथ पैदा हुआ है कि उसको देखने के बाद मा का दिल भी धक से रह गया वीडियो में देखा जा सकता है कि बच्चे के चहरे से लेकर उसका पूरा शरीर सफैध पड़ चुका है ऐसा लग रहा है जैसे उसकी स्किन सीमेंट से बनी हो बच्चे के शरीर पर कई सारे क्रैक्स भी नज़रा रहे हैं उसकी आँखें और मुह लाल है जबकि पूरा शरीर सफैध सीमेंट से ढखा हुआ नज़रा रहा है आखिर क्या है ये बिमारी आईए आपको बताते हैं ये बच्चा एकदम एलियन जैसा लग रहा है वो ना तो अपना मुह पूरी तरह से बंद कर पा रहा है और ना ही अपनी आख्वें खोल पा रहा है इस वीडियो को देखने के बाद लोग दंग रह गए हैं सबी लोग सोच में पढ़ गए हैं कि आखिर बच्चे के साथ किया हुआ है दरसल बच्चे को हारले कोईन एचिथायोसिस नाम की एक आनुवाइंशिक बिमारी है ये बिमारी स्किन को बुरी तरह से परभावित करती है हारले कोईन एचिथायोसिस से पीड़ित बच्चे समय से पहले पैदा होते देखे जाते हैं इनके शरीर के ज्यादतर हिस्सा मोटी और सक्त तवचा से धका होता है जिन में दरारे देखने को मिलती है सबसे चौकाने और हैरान कर देने वाली बात ये है कि इस बिमारी का कोई इलाज भी नहीं है वीडियो में दिख रहे बच्चे को भी यही अनुवंशिक बिमारी है फिलाल बच्चे का ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वैरल हो रहा है लोग भी इस बच्चे की वीडियो देखने के बाद अपने रियाक्शन्स दे रहे हैं आप क्या कहना चाहेंगे इस पर हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें इसक्राइब करें बाद भीडियो काुरी इस पर्वेंट भीडियो आपने लेखने को सब्सक्राइब करें लिख करेंगे